चलिए, बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि आप सभी ने इस वीडियो को शेयर किया और इतना ज़्यादा शेयर किया कि ये अब भारत के कोने-कोने में पहुंच चुका है और निश्चित रूप से हमारा ये जो 21 तारीख का जो आंदोलन है वो सफल होगा। और हमारा इस वीडियो को बनाने के पीछे उद्देश्य भी यही था कि ये संदेश जो है वो सभी लोगों तक पहुंचे और आपने ज़बरदस्त तरीके से इस वीडियो को शेयर किया है। इस सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अब बात आज की, यानी कि आज एक बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ हुई है, वो ये कि आपने, आप सभी लोगों ने जैसे ही सोशल मीडिया पर इसका विरोध किया, वो उन्होंने लेटरल एंट्री के उस आदेश को निरस्त किया और ना सिर्फ निरस्त किया बल्कि जिस तरह से बहन कुमारी मायावती जी ने इस पर ट्वीट किया, उन्होंने बात कही, संसद में भी कई सांसदों ने भी ये बात कही, कई पार्टियों ने भी इसका विरोध किया और जैसे ही एससी एसटी वर्ग के तमाम लोगों ने सोशल मीडिया पर इस लेटरल एंट्री के खिलाफ जो है जैसे ही बात कही, इस बार ये लेटरल एंट्री जो है वो एक नए स्वरूप में आने की तैयारी कर, की जा रही है इसकी, कि यानी कि लेटरल एंट्री जो है वो निरस्त नहीं हुई है। ये मान लें आपकी ये लेटरल एंट्री के उस आदेश को जरूर निरस्त किया गया है जो इस बार, अ, होनी थी, लेकिन वो पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है, बल्कि एक नए स्वरूप में आने वाली है और वो नया स्वरूप जो है वो हम सबके फायदेमंद, अ, स्वरूप हो सकता है अगर उसके उन नियमों का पालन किया जाए।
यूपीएससी में लैटरल एंट्री एक बहुत ही ट्रांसपेरेंट मेथड जो लिया था, उसमें रिजर्वेशन के प्रिंसिपल्स लगे, ऐसा निर्णय लिया है। वो आज के यूपीएससी में लैटरल एंट्री में रिजर्वेशन के प्रिंसिपल लगाने के निर्णय से, निर्णय में भी क्लियरली दिखाई देती है। हमें यह भी ध्यान रखना चाहिए 2014 से पहले किस तरह से यूपीए की सरकार कांग्रेस के जो निर्णय होते थे उनमें रिजर्वेशन के प्रिंसिपल्स का कोई ध्यान नहीं रखा जाता था।
यानी कि वो जो नया स्वरूप जो आएगा वो उसमें अब कोटा होगा, यानी कि एससी, एसटी और obc का कोटा होगा, क्योंकि लेटरल एंट्री के माध्यम से ज्यादातर सवर्ण और ब्राह्मण ही भरे जा रहे थे। बड़े-बड़े जो, अ, नि-, निदेशक वाले जो पोस्ट थी उसमें जो भरे जा रहे थे लोग, खास-खास जो, अ, अ, पद थे उसमें लेटरल एंट्री के माध्यम से ब्राह्मणों को यानी कि सवर्णों को, बड़ी जातियों के लोगों को ही, अ, आईएएस के तौर पर वहाँ पर भर्ती की जा रही थी। लेकिन अब जो है वो इसमें कोटा लागू होने वाला है और इसमें S C S T OBC को भी इसमें अब लाभ मिलेगा। बहरहाल ये तो बात हुई जो आज हुआ, और वो क्यों हुआ? क्योंकि आप सभी लोगों ने अपना अपना स्टैंड लिया और इसके खिलाफ जो है आपने एक अभियान छेड़ा। और अब एक जो बड़ा अभियान, जो बहुत ही ज़रूरी अभियान है, वो ये है कि यहाँ पर लड़ाई खत्म नहीं हुई है। हालांकि प्रधानमंत्री जी ने ये कहा है कि जो आरक्षण का वर्गीकरण है वो नहीं होगा, नहीं किया जाएगा, लेकिन सिर्फ कह देने से बात नहीं होती, उसके लिए संसद में कानून पारित करना होता है, अध्यादेश लाना होता है, क्योंकि उन्होंने एक तरफ कह दिया है, मगर वहीं पर हरियाणा जो है उसने इस वर्गीकरण पर पहल कर दी है। वो अपने जो है अगली जो भी वैकेंसीज होंगी, जो भी भर्तियां होंगी, तमाम जो चीज़ें होंगी, उसमें अब वो वर्गीकरण लाने वाले हैं। वहीं पर महाराष्ट्र ने भी तैयारियां शुरू कर दी, यूपी में भी तैयारियां इसकी हो चुकी है, वहां पर भी ये जोर शोर से लागू होगा ही। कांग्रेस शासित जो राज्य है तेलंगाना, वहां पर तो इस आरक्षण में वर्गीकरण के भेद का जो है, इस आदेश का बड़ी जोरदार तरीके से स्वागत किया गया था। तो ये मान ले कि कांग्रेस आपके साथ बिल्कुल नहीं है। हालांकि जिस तरह से बहन जी ने एक अनुरोध किया था तमाम एस सी एस टी वर्ग के जो नेता हैं, जो कि दूसरी पार्टियों में भी है, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, तमाम लोगों से ये कहा कि आप लोग अपनी पार्टी विचारधारा को एक तरफ रखें, लेकिन एससी एसटी वर्ग से चूंकि आप आते हैं, obc वर्ग से आप आते हैं, तो आपका भी ये कर्तव्य बनता है, आपका भी ये फर्ज बनता है कि इस आंदोलन में सहभागी बने। तो उनके अनुरोध को मानते हुए कुछ स्थानीय जो नेता हैं उन्होंने अपनी पार्टी विचारधारा के खिलाफ जाते हुए कांग्रेस के भी कुछ नेताओं ने 21 तारीख के बंद का समर्थन का ऐलान किया है। लेकिन अभी तक आम आदमी पार्टी, हालांकि बीजेपी से भी कहीं से कहीं से समर्थन की बात आ रही है, लेकिन आम आदमी पार्टी के किसी भी विधायक, किसी भी सांसद, पूर्व विधायक, पूर्व सांसद या फिर किसी भी बड़े नेता जिसकी आपने खूब सहायता करी थी उस वक्त जब उन्हें हटा दिया गया था, उनके उन्हें जेल में डालने की बात हो रही थी, एक प्रतिज्ञा लेने के बौद्ध रीति में शामिल होने की जो उन्होंने प्रतिज्ञा ली थी, 22 प्रतिज्ञाएं, उसके बाद जो उन पर कार्रवाई होती हो रही थी, उस वक्त आप सभी ने बढ़ चढ़कर उनको बचाने के लिए उनके पक्ष में आपने आंदोलन किया था, लेकिन इस आंदोलन में वो आपके साथ दिखाई नहीं दे रहे। हाँ, समाजवादी पार्टी के लोग भी आपके साथ नहीं दिखाई देंगे, बल्कि वो तो इसके खिलाफ वीडियो बना रहे हैं। देखिए, ये इस तरह के जो लोग हैं वो इस आपके इस आंदोलन के खिलाफ, आप सभी लोगों ने जो ये आंदोलन की राह पकड़ी है कि वो इस आरक्षण का वर्गीकरण न हो, उसके खिलाफ ये लोग वीडियो बना रहे हैं, ये लोग संदेश प्रसारित कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि समाज में भेद बढ़ जाए, वो चाहते हैं कि एस सी एस टी का जो ये की जो सूची है, इसकी तमाम जातियां हैं, उनमें विभेद कर दिया जाए, वो चाहते हैं वो, क्योंकि उनकी राजनीति इसी पर टिकी हुई है। तो समाजवादी पार्टी से आपको उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। वहीं आम आदमी पार्टी के तमाम नेताओं से भी आपको शायद उम्मीद न नहीं रखनी चाहिए, क्योंकि ये तो उन्हीं का सब किया धरा है, क्योंकि पंजाब से ही इस वर्गीकरण की बात की शुरुआत हुई थी और उसके बाद ही ये मामला कोर्ट में गया था। तो आप उनसे भी उम्मीद न रखें। लेकिन जिस तरह से समाज ने, S C S T OBC समाज ने जिस तरह से ये बंद पुकारा है, ये निश्चित रूप से सफल होगा और आप सभी के साथ हम पूरी तरह से शिद्दत के साथ है। हमने किसी पार्टी के साथ में न ही कोई आ, किसी भी प्रकार का समझौता नहीं किया है, न तो कांग्रेस से न बीजेपी से, इसलिए हम इस आंदोलन में आपके साथ हैं। बहुत सारे यूट्यूबर्स हैं जिन्होंने पिछले चुनाव में कांग्रेस से पैसा ले लिया था, अब उनके हाथ बंधे हुए हैं, वो आपके साथ इस आंदोलन में शायद न दिखें। हो सकता है उन्होंने उस तरह से प्रचार प्रसार भी न किया हो। बहुत सारे लोगों ने बीजेपी से पैसा ले लिया था पिछले चुनाव में, उन्होंने संविधान बचाने के नाम पे जिन लोगों से जिन पार्टियों से पैसा लिया था, तो अभी वो उनके लिए काम करना उनकी मजबूरी है, लेकिन हमारी ऐसी कोई मजबूरी नहीं है। इसीलिए हमने ये वीडियो बनाया ताकि आप इसका ज़बरदस्त तरीके से प्रचार प्रसार करें। जिस तरह से बहन मायावती ने भी इस अभियान में समर्थन देने की बात कही है, कई पार्टियों ने समर्थन दिया है, आपको भी इसका समर्थन करना चाहिए और इस आंदोलन को पूरी तरह से सफल बनाना चाहिए। जिस तरह से आज लैटरल एंट्री रद्द की करने का जो जिस तरह से फरमान जारी हुआ है, लैटरल एंट्री रद्द, ये वाली जो भर्ती थी उसे रद्द किया गया है, इस वक्त रोका गया है। उसी तरह से ये जो आदेश कोर्ट की ओर से आरक्षण में विभाजन करने की बात जहां पर आई है, वर्गीकरण की बात आई है, इसे भी रद्द किया जाना चाहिए। और साथ ही सिर्फ इतनी ही बातें नहीं है दर्शकों, आपको बता दें कि ये जो 21 तारीख का आंदोलन है सिर्फ आरक्षण में वर्गीकरण के खिलाफ ही नहीं है, यहाँ पे बहुत सारी और बातें हैं जिनमें प्रमुख रूप से जातिगत जनगणना भी है, साथ ही जो जुडिशरी है, जहाँ पे उच्च न्यायालय हो या सर्वोच्च न्यायालय, यहाँ की जो भर्तियां होती हैं इसमें आरक्षण होना चाहिए। साथ ही जो भर्ती की प्रक्रिया जो कि इस वक्त कॉलेजियम सिस्टम से होती है उसे बंद करके परीक्षा के माध्यम से यहाँ पर भर्ती होनी चाहिए। तमाम जितनी तमाम विभागों में जो अभी बैकलॉग है, बहुत सारी भर्तियां जो आरक्षण की भर्तियां, आरक्षण के कोटे की जो भर्तियां वो नहीं की गई हैं, उस तमाम बैकलॉग जो हैं उसे भरा जाना चाहिए।
ये भी इस आंदोलन में ये मांग भी शामिल है। साथ ही जो प्राइवेट सेक्टर है, अभी आपने देखा होगा जिस तरह से प्राइवेट सेक्टर के लिए बहुत सारे लोग बड़ी तारीफ कर रहे थे कि प्राइवेट सेक्टर में खूब नौकरियां हैं, प्राइवेट सेक्टर जो है नौकरियां देंगे, सरकारी विभाग खत्म कर देना चाहिए। सरकारी विभाग जो है खत्म किया गया बीजेपी सरकार द्वारा। इसके पहले की भी सरकारों ने भी, कांग्रेस ने भी एक अभियान चलाया और प्राइवेट सेक्टर्स को जो है तमाम सरकारी सेक्टर बेच दिए, बेचने की जो उन्होंने शुरुआत की है, बालको से उन्होंने शुरुआत की थी। आज बहुत सारे सेक्टर जो हैं वो सरकारी सेक्टर प्राइवेट हाथों में बेच दिए गए और प्राइवेट सेक्टर को बढ़ावा दिया गया। जिस तरह से शिक्षा में हो, चाहे वो स्वास्थ्य के क्षेत्र में हो, जिस तरह से बढ़ावा दिया जा रहा है। लेकिन अब देखिए किस तरह से रिलायंस और डेल और तमाम ऐसी बड़ी-बड़ी जो कंपनियां हैं, टाइटन जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियां कई हजार लोगों को अब नौकरियों से निकाल रही है। ये इस आप ये समाचार आप पढ़ें और देखें, आपको लगता है कि प्राइवेट सेक्टर में आपको नौकरी मिलेगी? नहीं मिलेगी। एक तरफ सरकारी विभाग खत्म कर दिए गए और प्राइवेट सेक्टर जो है वहां भी नौकरियों से निकाला जा रहा है और वहां तो आरक्षण लागू होता ही नहीं है। इसलिए 21 तारीख का जो ये आंदोलन है वो ना सिर्फ आरक्षण में वर्गीकरण को खत्म करने की बात है, बल्कि प्राइवेट सेक्टर में हमें आरक्षण देने की बात, यानी प्राइवेट सेक्टर में भी एससी, एसटी, obc को आरक्षण दिए जाने की जो बात है, इस मांग को लेकर भी ये आंदोलन है। बहुत सारी बातें हैं दर्शकों, इस वजह से इस आंदोलन में आपको अपनी एकता का परिचय देना ही होगा और तब जाकर जो है ये आंदोलन सफल होगा, आपकी बात मानी जाएगी। क्योंकि सरकार जो है, जब तक आप सरकार को हिलाएंगे नहीं तब तक बात आपकी मानी नहीं जा सकती। तो आपको बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा लेना है, बिल्कुल कमर कस लीजिए और कल का जो ये बंद है इसे पूरी तरह से आपको सफल बनाना है। बहुत बहुत धन्यवाद।